अस्सलामुअलैकुम, hello friends, welcome to my Jahan Ara's kitchen. मैं हूं जहाँ आरा, उम्मीद करती हूं आप सब खैरियत से ज़रूर होंगे। आज मैं आप सभी के साथ Kolkata Style Chicken Biriyani की रेसिपी लेकर आई हूँ। यानी आज हम बनाने वाले हैं चिकन आलू दम Biryani. बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है, अखनी के साथ बनकर तैयार होगा। इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही खुशबूदार आपका Biryani बनकर तैयार होने वाला है। घर के मसालों से मैं इसे बनाकर आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ और इसे खाने में आपके मुंह में एक भी खड़े मसाले नहीं आएंगे, क्योंकि इसे बनाने का तरीका बहुत ही यूनिक है और बहुत ही मज़ेदार का। तो फ्रेंड्स, अगर आज की चिकन दम Biryani की रेसिपी आप लोगों को पसंद आती है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। तो चलिए मज़ेदार की चिकन आलू दम Biryani की रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। आज मैं यहाँ पर एक किलो Chicken Biryani की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। सबसे पहले हमें यहाँ पर डाल देना है एक बोल पर चार चम्मच भरकर अदरक लहसुन का पेस्ट। इसी के साथ मैं यहाँ पर एक गिलास पानी ऐड कर दूँगी। हमें यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट का जो है पानी इस्तेमाल करना है, अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं इस्तेमाल करेंगे। तो यहाँ पर मैंने एक गिलास पानी डाल दिया है। अब मैं इसे साइड कर लेती हूँ। इसी तरह से मैंने यहाँ पर एक मिक्सिंग बोल पर ले लिया है डेढ़ सौ ग्राम के करीब आलू, जिसका मैंने छिलका निकाल कर पानी से अच्छी तरह से साफ़ कर लिया है। अब मैं यहाँ पर इस तरह से हल्का हल्का कट लगा देती हूँ ताकि आलू जल्द गल भी जाए और साथ ही सारा फ्लेवर आलू के अंदर जाए। तो यहाँ पर मैंने आलू को कट लगा दिया है हल्का हल्का। अब मैंने यहाँ पर एक छलनी रखा है। अदरक लहसुन का पेस्ट में हमने जो पानी मिलाकर रखा हुआ था उसे हमें यहाँ पर छान देना है। तो यहाँ पर देखिए अदरक लहसुन के पेस्ट का मैंने इस्तेमाल किया है, लेकिन पानी डालकर और इस तरह से छान कर उसका हम पानी ही इस्तेमाल करेंगे। कलकत्ता Biryani में अदरक लहसुन का पेस्ट नहीं जाता है। इस तरह से आपको पानी तैयार करके इसे छान लेना है। तो अब मैं यहाँ पर थोड़ा सा डाल देती हूँ केसर food colour. आप चाहें तो यहाँ पर रेड food colour का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं यहाँ पर एक चुटकी डाल देती हूँ केसर यानी Saffron. इन सभी को हम अच्छी तरह से आलू में मिक्स कर लेंगे और दस मिनट के लिए मैं इसे साइड पर रख लूँगी। इस तरह से क्या है ना, आलू का कलर भी अच्छा आ जाएगा और उसके अंदर फ्लेवर भी आ जाएगा। तो यहाँ पर 10 मिनट हो चुका है। हाई फ्लेम पर मैंने देगची रख लिया है। डेढ़ सौ एम एल Refined oil डाल दूंगी। जब तेल अच्छी तरह से गर्म हो जाएगा, हमें यहाँ पर दो बड़े साइज़ का प्याज लेना है, जिसको हम बिल्कुल बारीक काट लेंगे। हाई फ्लेम पर प्याज को हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक इसका कलर लाइट गोल्डन कलर ना आ जाए, यानी हमें बरिस्ता तैयार कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए प्याज का कलर चेंज हो चुका है। अब मैं इसे तेल से छान कर निकाल देती हूँ। थोड़ा सा निकालूंगी, थोड़ा सा उसी तरह से तेल पर मैं छोड़ दूँगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने बरिस्ता थोड़ा सा निकाल लिया है और थोड़ा सा तेल पर बचा हुआ है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ आलू, जिसमें हमने इसे भिगो कर रखा हुआ है, केसर, Saffron food colour और साथ ही अदरक लहसुन का पानी। तो अब मैं यहाँ पर सभी को ऐड कर दूँगी। इसी के साथ हमें क्या करना है, इसे एक बार अच्छी तरह से मिला लेना है, इस तरह से मिक्स कर लेना है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ एक चम्मच के करीब फ्रेश दही। इसी के साथ हमें यहाँ पर आधी चम्मच लेना है Garam masala powder, घर का बनाया हुआ है, इसकी रेसिपी मैंने पहले ही अपलोड कर दी है। एक चम्मच लेना है लाल मिर्च पाउडर। सभी को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे और हम आलू को अभी 85% तक पकने के लिए छोड़ देंगे मीडियम लो फ्लेम पर। अब मैंने यहाँ पर एक कप और पानी ऐड कर दिया है।
तो यहाँ पर पंद्रह मिनट हो चुका है आलू को पकते हुए। तो अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है नमक। तो यहाँ पर मैं आधी चम्मच के करीब नमक ऐड कर देती हूँ। अगर हम पहले नमक ऐड करेंगे तो आलू गलने में ज़्यादा टाइम लगेगा। तो आलू को पहले आप पका लें 85 परसेंट तक, उसके बाद आपको नमक ऐड कर देना है। फिर हमें तीन से चार मिनट के लिए मीडियम लो फ्लेम पर इसे पकने के लिए छोड़ देना है। तो यहाँ पर आलू अच्छी तरह से हो चुका है, पक गया है। अब मैं इसे निकाल देती हूँ, लेकिन आलू में कन है, मैंने इसे 85 परसेंट तक पकाया है। तो यहाँ पर जो है ना अखनी बिल्कुल तैयार है। अब मैं इसी अखनी में चिकन को पकाऊंगी। तो यहाँ पर मैं, मैंने लिया है 700 ग्राम के करीब चिकन, जिसमें मैंने दो लेग पीसेस लिए हैं और बाकी के चिकन के पीसेस। आप चाहें तो बड़े बड़े चिकन के थाई पीसेस से भी इसे बनाकर तैयार कर सकते हैं। तो अब हमें क्या करना है, चिकन को भी पकाना है। तो अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ एक छोटी चम्मच के करीब नमक, क्योंकि अखनी में पानी में जो है ना नमक है। तो अब मैं यहाँ पर सिर्फ चिकन के हिसाब से थोड़ा सा नमक ऐड कर दी हूँ। अब हम चिकन को पंद्रह मिनट के लिए स्टोव के लो मीडियम लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। यानी चिकन को भी हम 85 परसेंट तक पकाएंगे। चिकन और आलू को हम बाकी का चावल के साथ दम पर इसे पकाएंगे। तो यहाँ पर चिकन को अब मैं अखनी से छान कर निकाल देती हूँ। चिकन हमारा 85 परसेंट तक पक चुका है। अब हमें क्या करना है, इस अखनी को छान लेना है। तो यहाँ पर मैंने एक बोल लिया है, छलनी रखा है, उसके ऊपर अखनी को हम इस तरह से पहले छान लेंगे। Kolkata Biryani में खाने में आपको एक भी खड़े मसाले नहीं दिखेंगे, लेकिन उसका जो फ्लेवर है बहुत ही अच्छा आता है। सारा फ्लेवर हमारा इस तरह से अखनी में बनकर तैयार होगा। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ चार चम्मच के करीब दही। दही को अच्छी तरह से फेंट लें, यहाँ पर डाल दें। इसी के साथ हमें यहाँ पर एक कप डाल देना है दूध और साथ ही मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच डाल देती हूँ Rose water. इसी के साथ हमें यहाँ पर एक छोटी चम्मच डाल देना है Keura water और तीन से चार ड्रॉप हमें डाल देना है Biryani एसेंस। अब मैं यहाँ पर एक छोटी चम्मच Garam masala powder डाल देती हूँ। इसी के साथ हम सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे और देखिए हमारा अखनी जो है बिल्कुल बनकर तैयार है। तो चलिए अब हमें क्या करना है, चावल को बॉईल कर लेना है। स्टोव के हाई फ्लेम पर मैंने बड़े से देगची में चार से पाँच लीटर पानी डाल दिया है। चार से पाँच चम्मच हमें लेना है नमक, कुछ खड़े मसाले लेंगे, एक तेज़पत्ता, हाफ इंच का दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची, छः छोटी इलायची, आठ से दस काली मिर्च और छः से सात आपको यहाँ पर लौंग भी ऐड कर देना है। मेरे पास नहीं था तो मैंने ऐड नहीं किया है, आप चाहें तो यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। दो चम्मच हमें लेना है Refined oil और पानी के खौलने का इंतज़ार करेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक kilo long grains basmati rice का इस्तेमाल किया है। इसे मैंने आधे घंटे से पानी से साफ़ करके आधे घंटे से पानी में भिगो कर रखा हुआ था। तो यहाँ पर चावल भी अच्छी तरह से फूल गया है। जब आप चावल को भिगोएं, चावल के ऊपर तक आपको पानी रखना है, क्योंकि चावल जब रेस्ट पर रहता है तो क्या है ना, पानी को ऑब्जॉर्व कर लेता है। अब मैं यहाँ पर खड़े मसालों को निकाल देती हूँ। जितने भी खड़े मसाले मैंने ऐड किया था पानी में, सारा फ्लेवर आ चुका है पानी में, तो हमें यहाँ पर छान कर निकाल देना है। उसके बाद मैं यहाँ पर चावल को इस तरह से पानी से छान कर डाल दूँगी। चावल को हमें छः से सात मिनट के लिए बॉईल कर लेना है, यानी इसमें हम एक कन बचा कर रखेंगे, जिसमें हम अखनी के साथ इसे पकाएंगे, यानी दम पर रखेंगे। अगर आप Biryani बना रहे हैं तो अच्छी क्वालिटी का आपको चावल लेना है, तभी आपका Biryani देखने में भी खूबसूरत लगेगा और खाने में भी माशाल्लाह बहुत ही मज़ेदार का लगेगा। तो चलिए मैं इसे पानी से छान लेती हूँ, सिर्फ इसमें एक कन बचा हुआ है अभी। अब हमें चावल को यानी इसमें Biryani को दम करेंगे तो उसके लिए मैंने खुला सा देगची लिया है।
अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ अखनी, लेकिन उससे पहले हमें अखनी के ऊपर जो भी रोगन दिख रहा है, तेल दिख रहा है, हमें उसे निकाल देना है। इसे हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। तो जितना हो सकता है आपको इस तरह से रोगन निकाल देना है और उसके बाद इस अखनी को हमें डाल देना है देगची पर। और Biryani दम रखने के लिए मैंने यहाँ पर हेवी बॉटम वाला इस्तेमाल किया है देगची। आप उसी तरह से हेवी बॉटम वाला बर्तन ही लें, जिससे क्या है ना स्टोव के ऊपर आपको तवा रखने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पर देखिए मैंने डाल दिया है अखनी और रोगन मैं साइड कर लेती हूँ। अब हमें यहाँ पर ऐड कर देना है आलू। इसी के साथ हम यहाँ पर चिकन भी ऐड कर देंगे। सभी को मैं एक बार इस तरह से मिला लेती हूँ। अब जो है ना स्टोव ऑफ है, अभी मैंने ऑन नहीं किया है। अब मैं यहाँ पर डाल देती हूँ तला हुआ प्याज, थोड़ा सा डालूंगी, थोड़ा सा हम बाद में इस्तेमाल करेंगे। इसी के साथ हमें यहाँ पर लेना है 100 ग्राम खोया यानी मावा, जिसे हम मैंने हाथ से तोड़ लिया है। इसे मैं चारों तरफ फैलाकर डाल देती हूँ। Kolkata Biryani में खोया ज़रूर जाता है, ऐड कीजिएगा, इससे क्या है ना टेस्ट भी अच्छा आता है। अब मैं यहाँ पर ऐड कर देती हूँ चावल। सभी चावल को हम यहाँ पर डाल देंगे अखनी के ऊपर और साथ ही हमें इसे अच्छी तरह से फैला लेना है चारों तरफ। अब मैं यहाँ पर फिर से बचा हुआ तला हुआ प्याज जो है उसे ऐड कर लेती हूँ। इस तरह से फैला कर डाल देना है और साथ ही हमने जो रोगन निकाल कर रखा हुआ था उसे भी हम चारों तरफ फैला कर डाल देंगे इस तरह से। बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का Biryani बनकर तैयार होता है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। सबसे आखिर में हमें यहाँ पर 4 चम्मच देसी घी ऐड कर देना है। Biryani में देसी घी मस्ट है, ज़रूर ऐड कीजिएगा। तो इस बर्तन को अब मैं फॉइल पेपर से अच्छी तरह से कवर कर देती हूँ और इसका लीड लगा दूंगी। स्टोव के हाई फ्लेम पर 3 से 4 मिनट के लिए हम इसे दम पर रखेंगे। फिर हमें फ्लेम लो कर लेना है 15 मिनट के लिए। 15 मिनट के बाद मैंने स्टोव को ऑफ कर लिया था। फिर से मैंने 15 मिनट के लिए बर्तन को यानी Biryani के पॉट को मैंने रखा हुआ है रेस्ट पर। अब मैं इसका लीड हटाकर आप लोगों को दिखा देती हूँ। माशाअल्लाह से बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का कोलकाता Chicken Biriyani घर पर बनकर तैयार हुआ है। ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। माशाल्लाह से यहाँ पर देखिए चावल बिल्कुल खिले खिले बनकर तैयार हुए हैं और जो हमने अखनी के साथ चावल को दम पर रखा हुआ था उसका क्या कहना है, बहुत ही खुशबूदार और बहुत ही मज़ेदार का बनकर तैयार होता है। इसे सर्व इस तरह से बॉयल्ड एग के साथ कीजिए और दही का जो रायता होता है, गाढ़ा वाला रायता, उसके साथ खाइए, बहुत ही लाजवाब लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आज की कोलकाता स्टाइल चिकन आलू दम Biryani की रेसिपी आप लोगों को पसंद आई है, आप लोगों के लिए हेल्पफुल लगती है, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करते हुए जाइएगा। साथ में बेल आइकन को क्लिक करना मत भूलिए, उससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपके फ़ोन पर सबसे पहले पहुंचेगी, आप उसे सबसे पहले देख पाएंगे। यहाँ पर आलू को मैं तोड़ के दिखा देती हूँ, बहुत ही मज़ेदार का सॉफ्ट हुआ है। मैंने यहाँ पर मीडियम साइज़ का आलू का इस्तेमाल किया है, आप चाहें तो बड़े साइज़ का आलू जो होता है उसका 2 टुकड़ा करके भी आप Biryani बनाकर तैयार कर सकते हैं। और चिकन का जो पीसेस का साइज़ है आप उसका जो है ना साइज़ में ही डबल कर सकते हैं, यानी बड़े साइज़ का भी चिकन का पीसेस लेकर आप Biryani बना सकते हैं। थाई पीसेस होता है, आप उसका भी Biryani कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने मीडियम साइज़ का चिकन का पीसेस लेकर इस तरह से मैंने Biryani तैयार किया है। तो इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आप सभी को बहुत ही पसंद आएगा। तो चलिए मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें और मुझे दुआओं में याद ज़रूर रखें। अल्लाह हाफिज़।